नमस्कार, मैं हूँ dr.pranita. Shreevishwambhar Ayurveda में आप सभी का स्वागत है। अभी बारिश का मौसम है और इन दिनों में बीमार पड़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। सर्दी, बुखार, खांसी, ठंड लगना, दस्त, इस जैसे बहुत सारे पेशेंट हमें देखने को मिलते हैं। खास करके छोटे बच्चे, बुजुर्ग लोग जिनकी इम्यूनिटी कम है, उनके बीमार पड़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो इस बारिश के मौसम में बीमार ना रहे इसलिए कौन से उपाय आयुर्वेद में बताए हैं वो आज हम इस व्हिडिओ में देखने वाले हैं, ताकि ये उपाय करने के बाद बारिश के मौसम में भी हम स्वस्थ और तंदुरुस्त रह सकते हैं। बारिश के मौसम में बीमारी के चांसेस ज़्यादा क्यों रहते हैं? तो आयुर्वेद के अनुसार वर्षा ऋतु में वात, पित्त और कफ इन तीनों दोषों का प्रकोप होता है। मतलब वो समान न रहकर, बैलेंस न रहकर बढ़ते हैं। और हमने त्रिदोष इस व्हिडिओ में देखा कि दोष नॉर्मल लेवल से कम हुए या बढ़ गए तो वो शरीर को तकलीफ देता है। और शरीर को तकलीफ मतलब सबसे पहले हमारे जाठराग्नि पर इसका असर होता है। रोगाः सर्वेपि मंदाग्नौ इस श्लोक के अनुसार सबसे पहले हमारा अग्नि मंद होता है, मतलब भूख नहीं लगती, अन्न का पाचन करने की ताकत हमारे पाचक अग्नि में नहीं रहती, इसलिए इस मौसम में सबसे ज़्यादा लोग बीमार पड़ते हैं। ये हमने बीमार पड़ने का कारण देखा, अब इसके उपाय हम देखते हैं। इस समय पचने में हल्का खाना लेना चाहिए क्योंकि हमारी पाचन शक्ति इस मौसम में कम रहती है, अग्निमांद्य रहता है। अब हल्का खाना मतलब क्या, जो अनाज हम लेने वाले हैं वो पुराना इस्तेमाल करें, कम से कम एक साल तो पुराना चाहिए। पुराना अनाज नहीं मिलता तो जो अनाज हम लेने वाले हैं उसको पहले भूनो और फिर इस्तेमाल करो, इससे वो पचने में हल्का होगा। पुराना अनाज भी आप हल्का भून के ले गए तो और अच्छा। इस समय घर का बनाया हुआ ताज़ा गर्म खाना लें, बाहर का खाना अवॉइड करें। इस मौसम में सब्जियों में हम क्या-क्या खा सकते हैं, ऐसा सवाल मन में आएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस मौसम में फल सब्जियां खाएं, पत्ता सब्जी, स्प्राउट्स और बाकी पचने में हेवी खाना इस मौसम में अवॉइड करें। मूंग को खाने में लें क्योंकि मूंग पचने में हल्का रहता है और सबसे ज़्यादा पथ्यकर है, इसलिए आप मूंग का सूप या सब्जी बनाकर भी खा सकते हैं।
कभी-कभी इस सीज़न में दोपहर के समय आप दही खा सकते हैं। हम दही को ठंडा समझकर गर्मी के मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा खाते हैं, लेकिन दही गर्म तासीर का है, इसलिए इस मौसम में आप कभी-कभी दही खा सकते हैं, हर रोज़ नहीं। पिपली, पिपली मूल, चव्य, चित्रक, सोंठ, इसको एक साथ पंचकोल कहते हैं। ये पंचकोल का सेवन इस मौसम में करें। काला नमक खाने में लें, इससे पाचन अच्छे से होने में मदद मिलेगी। इस मौसम में आप जो खाना लेते हैं उसमें स्निग्धता चाहिए, मतलब आप तेल या घी को खाने में लें। इसका मतलब यह नहीं कि आप ऑयली तला हुआ खाएं, तो ऊपर से थोड़ा सा सब्जी में रोटी चपाती को लगाकर आप तेल या घी को खाने में लें। इससे वात दोष बैलेंस होने में मदद मिलेगी। शरीर में जो रुक्षता है, ड्राइनेस है, वो भी कम होगा। मधुर अम्ल लवण मतलब मीठा, खट्टा, नमकीन, ये तीन स्वाद के पदार्थ इस मौसम में लें, क्योंकि ये तीन स्वाद शरीर में बढ़े वात को कम करने में मदद करते हैं। तीखा, कड़वा, कसेला, इस तीन स्वाद के पदार्थ वात को बढ़ाते हैं, इसलिए इस मौसम में ये तीन स्वाद कम खाएं। आपको खट्टे अचार पसंद है तो वो आप इस मौसम में खा सकते हैं। बारिश के मौसम में ऐसे नहीं तो बारह महीने ऑल सीज़न आप उबाल के ठंडा पानी ही पिए, क्योंकि बहुत सारी बीमारियां पानी के इन्फेक्शन से होती हैं। फिर वो फिल्टर का पानी हो, फिर भी उबाल कर ठंडा किया पानी ही पिए। उस पानी में अच्छी क्वालिटी का ओरिजिनल शहद हो तो वो आप डाल सकते हैं। आपकी आदत हो तो आप गुनगुना या गर्म पानी भी पी सकते हैं, लेकिन शहद गर्म चीज़ों के साथ कभी न लें, ये बात हमेशा ध्यान रखें। इस मौसम में क्लाइमेट में गीलापन रहता है, इससे इन्फेक्शन फैलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसलिए जो आप कपड़े पहनते हैं, इस्तेमाल करते हैं, इसका धूपन करें, इससे गीलापन कम होगा और इन्फेक्शन के चांसेस नहीं रहेंगे। आप लकड़ी या कोयले का धूपन कर सकते हैं, औषधियों का धूपन करें तो और अच्छा। देखो, धूपन चिकित्सा यह आयुर्वेद में बताई गई है, इसके बहुत सारे फायदे हैं। शरीर के साथ मन का स्वास्थ्य अच्छा रहना भी बहुत ज़रूरी है, इसलिए हर रोज़ स्नान करें, सुगंध धारण करें, ऐसा ग्रंथ में कहा है। मतलब चंदन, खस, कर्पूर, मोती, फूलों के हार यह धारण करें, इससे मन भी अच्छा रहेगा। इस मौसम में वात दोष बढ़ा हुआ रहता है और वात की सबसे अच्छी शोधन चिकित्सा मतलब बस्ती। बस्ती के लिए यह मौसम सबसे अच्छा है, इसलिए जिनको शोधन करवाना है उन्होंने अच्छे वैद्य की सलाह से इस मौसम में बस्ती लेनी चाहिए। बस्ती मतलब गुदद्वार से औषधि तेल, औषधि काढ़े अंदर डाले जाते हैं।
आप औषधि तेल से अभ्यंग मतलब मसाज करके ले सकते हैं। इसी को स्नेहन कहा जाता है। स्नेहन के बाद स्वेदन लें मतलब स्टीम। इसके भी बहुत अच्छे परिणाम दिखाई देते हैं। विशेष रूप से इस बारिश के मौसम में वात दोष बैलेंस रहने के लिए इसके बहुत अच्छे फायदे हैं। और भी पंचकर्म उपचार है, वो भी आप वैद्य की सलाह से करवा सकते हैं। इस वर्षा ऋतु में मतलब बारिश के मौसम में क्या करना चाहिए वो अब तक हमने देखा, अब क्या नहीं करना चाहिए वो देखते हैं। इस मौसम में नंगे पैर ज़्यादा नहीं चलना चाहिए। ठंडी हवा, गीलापन जहाँ पे है वहाँ पे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। ज़्यादा धूप, हवा, दिन में सोना, ज़्यादा शराब, पेट भर के खाना, ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा एक्सरसाइज, नदी का पानी पीना, यह सब इस मौसम में ना करें, अवॉइड करें। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़रूरतमंद लोगों को इस वीडियो की जानकारी का फ़ायदा हो। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलिए ताकि हमारे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
धन्यवाद।